सब को मेरा प्यार भरा नमस्कार तो ये वीडियो जो है वो चोथी कक्षा के लिए हिंदी की पाठे पुस्तक प्रिमजिम मैंसे जो बार्मा अध्याय है जिसका नाम है सुनीता की पहिया कुर्सी उसके बारे में है क्योंकि सुनीता एक ऐसी लड़की होती है जो की दिव्यांग होती है ऐसी बच्चा होती है जिने विशेश जुरूरतों की अशक्ता होती है उसे पहिया कुर्सी की अशक्ता रहती है तो आए इस पाठ को पढ़ना शुरू करते हैं कि सुनीता सुनीता सुबह सात बजे सोकर उठी कुछ देर तो वह अपने बिस्तर पर ही बैठी रही तो वो सुबा साथ वजे सोकर उठी और कुछ देर अपनी बिस्तर पर बैठी रही वह सोच रही थी कि आज उसे क्या क्या काम करने है उसे याद आया कि आज तो बाजार जाना है सोचते ही उसकी आँखों में चमक आ गई यानि कि उसमें स्पूर्ती आ गई चुस्ती आ गई सुनीता आज पहली बार अकेले बाजार जाने वाली थी तो वो पहली बार बाजार जा रही थी और इसलिए उसके आँखों में चमक आ गई उसने अपनी टांगों को हाथ से पकड़ कर खींचा और उन्हें पलंग से नीचे की और लड़काया क्योंकि वो दिब्यांक वाली का थी और उसे विश्यस जुरूरतों के अविशक्ता थी इसलिए वो उसने अपने जो टांगे हैं वो पलंग से खींच के नीचे की और लड़कायी फिर पलंग का सहारा लेती हुई अपनी पहिया कुर्सी तक बढ़ी क्योंकि सुनीता जो थी वो पहिया कुर्सी की मदद लेती थी पहिया कुर्सी वो कुर्सी जिसको पहिये लगे होते हैं उन्हें हम पहिया कुर्सी कहते हैं तो सुनीता चलने फिरने के लिए पहिया कुर्सी की मदद लेती है। आज वह सभी काम स्फूर्ती से निप्टा आना चाहती थी। हलांकि कपड़े बदलना, जूते पहनना, आधी उसके लिए कठिन काम हैं। पर अपने रोजाना के काम करने के लिए उसने स्वयम ही कई तरी के ढूल निकाले हैं। आज सुभा आठ वजे तक सुनीता नहाध होकर तयार हो गई। और उसके बाद उसने देखो मा ने मेज पर नाश्ता लगा दिया था। मा ने मेज पर नाश्ता लगा दिया था। नाश्ता यनि कि सुभा का बोजन जो होता है उसको हम नाश्ता गयते हैं। तो मा ने मेज पर नाश्ता लगा दिया था। मा आचार की बोतल पकड़ाना सुनीता ने कहा अलमारी में रखी है ले लो। मा ने रसोई घर से जवाब दिया सुनीता खुद जाकर आचार ले आई नाश्टा करते करते उसने पूछा मा बाजार से क्या लाना है एक किलो चीनी लानी है पर क्या तुम अकेले संभाल लोगी पक्का सुनीता ने मुस्कुराते हुए कहा तो सुनीता ने मा से जोला और रुपे लिए और अपनी पहिय कुर्सी पर बैठ कर वह रहाएं